Good morning to all of you. मैं Vivek Kumar Singh, Chanakya college of education, Bettiah, Bihar से। पिछले लेक्चर में हम लोग विज्ञान शिक्षण में आकलन एवं मूल्यांकन के उपकरण के बारे में पढ़ा। आज हम लोग विज्ञान शिक्षण में कठिन बिंदुओं की पहचान एवं अधिगम में मदद हेतु आकलन का उपयोग पढ़ेंगे। इसमें क्या है, कक्षा अध्यापन के प्रकरण के अध्यापन के पूर्व जो है पूछे जाने वाले प्रश्नों की सहायता से पूर्व ज्ञान का परीक्षण किया जाता है। क्या किया जाता है इसमें, कक्षा अध्यापन प्रकरण जो होते हैं के अध्यापन के पूर्व जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसमें पूर्व ज्ञान का जो है परीक्षण किया जाता है। यह नैदानिक परीक्षण की श्रेणी में आता है। नैदानिक परीक्षण जो होता है उसकी श्रेणी में आता है, क्योंकि इसके द्वारा शिक्षक इस बात का आकलन कर सकते हैं, इसके द्वारा शिक्षक इस बात का आकलन कर सकते हैं कि बच्चा क्या नहीं जानता है। इसके द्वारा शिक्षक उन कठिन बिंदुओं की पहचान कर सकता है जहां विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। इसके द्वारा शिक्षक उन कठिन बिंदुओं की पहचान कर सकता है जहां विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। परंतु सरल अनौपचारिक प्रश्नों के करने मात्र से पाठ के साथ न्याय करना सदा संभव नहीं हो पाता है। क्या है इसमें, परंतु जो है सरल और अनौपचारिक प्रश्न के करने मात्र से पाठ के साथ न्याय करना जो है सदा संभव जो नहीं हो पाता है। इससे बच्चों को लिखित अथवा मौखिक परीक्षण दिए जाते हैं। है, बच्चों को जो है लिखित और मौखिक परीक्षण दिए जाते हैं। इन परीक्षणों के विश्लेषण द्वारा शिक्षक यह समझ जाते हैं कि बच्चों में कमी कहाँ है। परीक्षण विश्लेषण जब शिक्षक करता है तो उसको ये ज्ञान प्राप्त हो जाता है कि बच्चे में कमी, बच्चा जो है कमी कहाँ पे कर रहा है। संक्षेप में कहा जा सकता है, संक्षेप में कहा जा सकता है कि पाठ के कठिन बिंदुओं की पहचान करने हेतु नैदानिक परीक्षण लिया जाना आवश्यक होता है। क्या कहा जा सकता है संक्षिप्त रूप में से, पाठ के जो कठिन बिंदु हैं उनकी पहचान करने में नैदानिक परीक्षण लिया जाना आवश्यक होता है। नैदानिक परीक्षण से जो है कठिन बिंदुओं की जो है पहचान किया जा सकता है। एवं इसके अगले चरण में उन कठिनाइयों को दूर करने के लिए उपचारात्मक उपाय किए जाने की आवश्यकता होती है। अगले चरण में उन कठिनाइयों को जो दूर करने के लिए जो है उपचारात्मक उपाय किए जाने की आवश्यकता होती है। इसमें निदात्मक परीक्षण क्या है, इसको हम लोग जानते हैं। निदात्मक परीक्षण होता क्या है।
यह प्रक्रिया शिक्षा में जो है चिकित्सा विज्ञान में सर्वप्रथम आई थी। निदानात्मक परीक्षण जो है ये चिकित्सा विज्ञान में सर्वप्रथम आई है। जिस प्रकार डॉक्टर रोगी के लक्षण को जो है देखकर रोग का अनुमान लगाता है। कोई रोगी गया डॉक्टर के पास तो उसे लक्षण पूछता है, क्या तुमको बुखार हो रहा है, क्या हो रहा है, खांसी आ रही है, कुछ कि रोग के लक्षण के लक्षण को जो है देखकर रोग का जो है अनुमान लगाता है, तुमको ये रोग है, आपको ये रोग है, ये रोग है, बताता है। ठीक उसी प्रकार, ठीक उसी प्रकार शिक्षक छात्रों में व्यक्तिगत विभिन्नताओं होने के कारण वह छात्रों की अधिगम जो है संबंधी कठिनाइयों को ज्ञात करता है। डॉक्टर जिस प्रकार जो है लक्षण देखकर अनुमान लगा सक, लगाता है कि उसको कौन सा रोग है, उसी प्रकार शिक्षक जो है छात्रों के व्यक्तिगत विभिन्नताएँ होने के कारण उन छात्रों की अधिगम संबंधी जो कठिनाइयाँ होती हैं उनको जो है ज्ञात करता है। बालकों के उत्तर निर्धारित करना, बालकों के उत्तर क्या है उसको निर्धारित करना, सीखने की कुशलताओं में गति एवं श्रेष्ठता निश्चित करना। सीखने की कुशलताएँ जो है उसमें गति एवं श्रेष्ठता निश्चित करना, उपलब्धि का मूल्यांकन करना, जो उपलब्धि है उसका मूल्यांकन करना, शिक्षकों की कार्य कुशलता का पता लगाना, उपलब्धि का मूल्यांकन करना, शिक्षकों की कार्य कुशलता का पता लगाना, विभिन्न कौशलों का विकास करना आदि परीक्षण के उद्देश्य हैं। तो निदानात्मक परीक्षण द्वारा यह जानने का प्रयास किया जाता है, निदानात्मक परीक्षण जो है उसके द्वारा यह जानने का प्रयास किया जाता है कि विज्ञान के अध्ययन में, विज्ञान के अध्ययन में छात्रों को कौन-कौन सी कठिनाइयाँ आती हैं, वो कहाँ और किस प्रकार गलती करते हैं, छात्रों की कमजोरियाँ, छात्रों की कमजोरियाँ या कमियाँ जो हैं का पता कक्षा शिक्षण या मौखिक लिखित परीक्षा, कक्षा कार्य, गृह कार्य आदि से लगाया जाता है। छात्र की जो कमजोरियाँ हैं उसका पता जो कक्षा शिक्षण के द्वारा, मौखिक या लिखित परीक्षा के द्वारा, कक्षा कार्य देकर या गृह कार्य आदि देकर पता लगाया जाता है। अब हमारा दूसरा जो इसमें है उपचारात्मक शिक्षण जो है, उपचारात्मक शिक्षण जो है निदान का अपने आप में प्रदत्त कार्य एवं प्रोजेक्ट तब तक कोई महत्व नहीं होता है जब तक कि उसके उपरांत उपचार न किया जाए। निदान का अपने आप में प्रदत्त कार्य एवं प्रोजेक्ट तब तक कोई महत्व नहीं होता है जब तक कि उसके उपरांत उपचार न किया जाए।
उपचारात्मक शिक्षण का लक्ष्य सुधारात्मक है। उपचारात्मक शिक्षण जो है उसका लक्ष्य जो होता है वो सुधारात्मक होता है। और उपचारात्मक शिक्षण प्रक्रिया उस स्तर से प्रारंभ की जानी चाहिए। उपचारात्मक शिक्षण प्रक्रिया जो है उस स्तर से प्रारंभ की जानी चाहिए जहाँ से त्रुटि अधिगम प्रारंभ हुआ है। उपचारात्मक शिक्षण प्रक्रिया उस स्तर से प्रारंभ की जानी चाहिए जहाँ से त्रुटि जो है, त्रुटि की अधिगम प्रक्रिया जो है प्रारंभ हुई है। विज्ञान विषय में उपचारात्मक शिक्षण की निम्न पद्धतियाँ हैं। नंबर एक है कक्षा शिक्षण। कक्षा शिक्षण जो हम लोग करते हैं, क्लासरूम टीचिंग। दूसरा है सामूहिक प्रबोधन शिक्षण, ग्रुप ट्यूटोरियल टीचिंग। तीसरा है व्यक्तिगत प्रबोधन शिक्षण, इंडिविजुअल ट्यूटोरियल टीचिंग। तीसरा है पर्यवेक्षण प्रबोधन शिक्षण, सुपरवाइज ट्यूटोरियल टीचिंग। पांचवा है हमारा अभ्यासात्मक प्रबोधन, प्रैक्टिस ट्यूटोरियल। ये हमारी जो है निम्न पद्धतियाँ हैं। बात विज्ञान शिक्षण में उपचारात्मक शिक्षण करते समय जो है निम्न बातों का जो है ध्यान रखना चाहिए। और निम्न बातें कौन कौन सी हैं? निम्न बातें इस प्रकार हैं। कक्षा में विषय से संबंधित, फिर कक्षा में जो है विषय संबंधित समस्याओं को हल करते समय छात्रों का ध्यान विशेष रूप से जो है उन प्रत्ययों, सिद्धांतों, प्रक्रियाओं आदि की ओर खींचा जाना चाहिए जिनमें छात्र त्रुटियाँ करते हैं। कक्षा में विषय से संबंधित समस्याओं को हल करते समय छात्रों का ध्यान विशेष रूप से जो है उन प्रत्ययों या सिद्धांतों, प्रक्रियाओं आदि की ओर खींचा जाना चाहिए जिनमें छात्र त्रुटियाँ करते हैं। दूसरा हमारा है कक्षा में तथा कक्षा के बाहर व्यक्तिगत परामर्श की सुविधा देना चाहिए। कक्षा में तथा कक्षा के बाहर व्यक्तिगत परामर्श की जो है सुविधा देना चाहिए। तीसरा क्या है इसमें हमारा जो बातें ध्यान रखनी चाहिए, लिखित कार्य चित्र बनाने, नामांकन करने, चित्रों में रंग भरने आदि में सुधार का प्रयास करना चाहिए। लिखित कार्य जो है उसमें चित्र बनाने, नामांकन कार्य करने, चित्रों में रंग भरने आदि में सुधार का प्रयास करना चाहिए। चौथा है शुद्ध एवं स्पष्ट लिखने की आदत एवं चित्र बनाने के कौशल का विकास करना चाहिए। शुद्ध स्पष्ट लिखित लेखन जो है, लेखन शैली और चित्र बनाने की कौशल का जो है विकास करना चाहिए। पांचवा है बातों पर ध्यान देना चाहिए, छात्रों को उपकरणों का स्वयं पर प्रयोग करके देखने पर जोर देना चाहिए। छात्रों को जो है उपकरणों का स्वयं प्रयोग करके देखने का जोर देना चाहिए छात्रों को।
छठा हमारा है, इसमें कक्षा में सोचने एवं तर्क करने के पर्याप्त अवसर उपलब्ध कराना चाहिए। कक्षा में सोचने एवं तर्क, जैसे सोचने से और तर्क करने से उन तार्किक क्षमता का जो है विकास होता है। सातवां पॉइंट इसमें है हमारा, अभ्यास कार्यों में विविधता होनी चाहिए जिससे नीरसता न उत्पन्न हो। अभ्यास कार्य विभिन्न प्रकार के रहेंगे मन तो बच्चों में जो नीरसता की भावना जो है वो उत्पन्न नहीं होगी। इसमें उसके बाद आठवां पॉइंट, समय समय पर छात्रों को उनकी प्रगति के से अवगत कराना चाहिए। समय समय पर छात्रों को जो है उनकी प्रगति से जो है अवगत कराना चाहिए। सीखने के अगला है, सीखने के मनोवैज्ञानिक मनोविज्ञान के अनुसार, सीखने के मनोविज्ञान के अनुसार उपचार व्यक्ति वैयक्तिक होना चाहिए। सीखने के मनोविज्ञान के अनुसार उपचार जो है वैयक्तिक होना चाहिए। ये डायग्राम से हम लोग समझते हैं। निदानात्मक एवं उपचारात्मक शिक्षण चक्र, निदानात्मक एवं उपचारात्मक शिक्षण चक्र। निदानात्मक, देखिए निदानात्मक परीक्षण है, फिर कारणों का पता लगाना या परिकल्पना बनाना, फिर उसमें है उपचारात्मक शिक्षण, उपचारात्मक शिक्षण के बाद में मूल्यांकन करना, मूल्यांकन करने के बाद सफलता और असफलता। ये डायग्राम हमारा निदानात्मक उपचारात्मक शिक्षण चक्र का। अब इस डायग्राम से हमें स्पष्ट है कि किसी कक्षा में अनेक विद्यार्थी होते हैं जिनकी पृष्ठभूमि, बुद्धिलब्धि, अभिवृत्ति, पसंद नापसंद भिन्न भिन्न होती है। शिक्षक को उन सभी की आवश्यकता अनुसार कार्य करना होता है। शिक्षक को जो है उन सभी की आवश्यकता अनुसार कार्य करना होता है। कक्षा में शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान, कक्षा में जो है शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान कुछ विद्यार्थी सभी के साथ सामंजस्य नहीं बिठा पाते हैं। सभी विद्यार्थी जो है, प्रत्येक विद्यार्थी पर सबकी का जो है सामंजस्य नहीं बिठा पाते हैं। कभी कोई विद्यार्थी बीमारी अथवा अन्य व्यक्तिगत कारणों से कक्षा में लंबे समय तक जो है अनुपस्थित रह जाता है या रहता है। किसी कोई बीमारी हो गई है, उसके घर कोई ट्रेजेडी हो गई, जिससे वो लंबे समय तक जो है कक्षा में अनुपस्थित रहता है, तो भी वह कक्षा के अन्य छात्रों से पिछड़ जाता है। के कारण वो जो है कक्षा के अन्य छात्रों से जो है पिछड़ जाता है। ऐसी परिस्थितियों में शिक्षक को अत्यंत सावधानी पूर्वक जो है, ऐसी परिस्थितियों में शिक्षक को जो है अत्यंत सावधानी पूर्वक विद्यार्थी की समस्या का पता लगाना आवश्यक होता है। शिक्षक जो है एकदम सावधानी पूर्वक जो है बच्चों को नॉर्मल एक फ्रेंड की भांति जो है उसे व्यवहार करके समस्या का जो है पता लगाना होता है।
और पता लगाने की प्रक्रिया सरल से कठिन की ओर, अर्थात जो है उस सरल पता लगाने की प्रक्रिया जो है सरल से कठिन की ओर, अर्थात प्रारंभिक अवस्था में सरल अवधारणाओं, प्रारंभिक अवस्था में सरल अवधारणाओं पर प्रश्न पूछना चाहिए। प्राथमिक प्रारंभिक अवस्था में उनसे क्वेश्चन किया जाए और सरल अवधारणाओं पर प्रश्न पूछना चाहिए। एक बार अधिगम प्रक्रिया में आने वाली बाधा का चिन्हांकन होने के पश्चात जो है, जब एक बार जो है अधिगम में क्या बाधा आ रही है उनका चिन्हांकन हो जाएगा, उसके पश्चात उपयुक्त जो है उपचारात्मक शिक्षण का जो है उपयोग किया जाता है। धन्यवाद। अब हम जो है आप लोगों को अगले लेक्चर में संज्ञानात्मक, भावात्मक एवं मनोगत्यात्मक मनोगत्यात्मक व्यायात्मक क्षेत्रों का मूल्यांकन जो है के बारे में अध्ययन करेंगे। ठीक है, अगला लेक्चर हमारा क्या होगा? संज्ञानात्मक, भावात्मक, मनोगत्यात्मक, व्यात्मक क्षेत्रों का मूल्यांकन। Thank you to all of you.